नमस्कार दोस्तों, स्वागत है shomus biology के और एक हेल्थ कंसर्न वीडियो में। आज की वीडियो थोड़ा दुख भरी है, थोड़ा सीरियस है, इसलिए कुछ कुछ डिस्क्लेमर वीडियो से पहले आपको बता दें। ये वीडियो आप शायद इसलिए देख रहे हो कि आपकी फैमिली मेम्बर्स में किसी को cancer है। cancer जब भी किसी इंसान को होता है, अभी भी दुनिया की किसी भी जगह पे लोगों को एक ही चीज़ ध्यान रखता है कि पहले तो वो यकीन नहीं कर पाता है कि उनको cancer है, एक डिनायल फेज चलता है। उसके बाद जब रियलाइजेशन होता है कि भाई ये है, मुझे cancer है, उसके बाद लोगों को पैर से ज़मीन हिलने लगता है, क्योंकि ये एक ऐसा बीमारी अभी हमारे सामने इतना प्रमोटेड बीमारी जिसका कोई इलाज नहीं है। हालांकि हमारे सामने बहुत सारे ऐसे बीमारी है जिसकी इलाज नहीं है, फिर भी cancer ज़्यादा प्रमोटेड है तो लोग बहुत डर जाते हैं, डरना भी है। पर यहाँ पर आज आप बात करेंगे आपके साथ कि cancer की life expectancy क्या है। अगर आपको cancer है, किस प्रकार का cancer है, उसके ऊपर डिपेंड करता है कि आप कितने साल जी पाएंगे। ऐसा नहीं कि आप कितने साल जी पाएंगे। ये जो लिस्ट आपको मैं बताने की कोशिश करूंगा, ये एक एवरेज डेटा है जो कि ग्लोबल सर्वे करके पता चला कि एक पर्टिकुलर किस्म के cancer, cancer अगर किसी को होता है तो उसके बाद पाँच साल तक बचने का उस मरीज का क्या एक्सपेक्टेंसी होता है, कितने परसेंट चांस है, दस साल तक बचने का कितना चांस है। इसके बारे में टेबल में डिटेल में आपको बताऊंगा। मेरे पास टेबल है, मैं टेबल यहाँ पे अटैच भी कर दूंगा, आप देख लेना। इसका मतलब ये नहीं है कि आपकी अगर खुद को वो cancer पर्टिकुलर टाइप के cancer है तो आपका भी life expectancy उतना ही है, आप उससे ज़्यादा बच सकते हो, ज़्यादा बच पाएंगे। डिपेंड करता है हर एक इंडिविजुअल की केस के ऊपर। ये मेडिकल साइंस एक ऐसा फील्ड है जहाँ पे हर एक पेशेंट की बॉडी अलग है, इसीलिए डॉक्टर कभी भी सीखना नहीं बंद कर सकता, क्योंकि हर एक पेशेंट एक नया बॉडी, एक नया सिस्टम, हर एक पेशेंट में अलग-अलग प्रकार में वो चीज़ काम आता है। हालांकि हम, हम हज़ार लोगों को स्टडी करके बोल सकते हैं कि इसमें इतना प्रतिशत ये होता है, ये होता है, मगर फिर भी कहीं भी कुछ भी हो सकता है ये फील्ड में। इसीलिए ये जो डेटा है इसको एक डेटा के तौर पे ही देखें। ऐसा मत सोचे कि उन्होंने कहा कि पाँच साल में एक्सपेक्टेंसी टेन परसेंट है, मतलब मुझे नाइन्टी परसेंट चांस में मर जाऊंगा, ऐसा बिल्कुल मत सोचिएगा। ये एक एडुकेशनल पर्पस वीडियो आपको ये कहने के लिए, कंपेयर करने के लिए कि डिफरेंट टाइप ऑफ cancer अगर बात करें कि अलग-अलग प्रकार के cancer में क्या-क्या फ़र्क आ रहा है, समझने के लिए वो मरीजों को बच, बचने की जो लिस्ट है, परसेंटेज है, कितना आ रहा है। ठीक है, इसका मतलब ये नहीं कि आपकी एक्सपेक्टेंसी है। ठीक है, तो अभी आपको बता देते हैं कि लिस्ट मेरे सामने है, आप इसको वीडियो पॉज भी कर सकते हो जब भी जो पर्टिकुलर टाइप की cancer आपको हुआ है उसके बारे में आप जान, जानने के चाहते हो तो। तो यहाँ पे बात करते हो ब्रेस्ट cancer से स्टार्ट करें। ब्रेस्ट cancer की पाँच साल का सर्वाइवल रेट, मतलब जब भी आपका cancer डिटेक्ट हो जाए अभी देखो, सर्वाइवल रेट डिपेंड करता है कि cancer की कौन से स्टेज पे आप हो। अगर आखिरी स्टेज पे आ चुके हो तो सर्वाइवल रेट कम हो जाएगा, पहले स्टेज है तो बढ़ जाएगा। तो सब सब कुछ एवरेज करके हमने बता रहे हैं आपको। तो यहाँ पे अभी आपको हम बताते हैं एक टेबल जिसमें ये लिखा होगा कि आपको अगर किसी भी प्रकार के cancer है या फिर फैमिली मेम्बर को किसी भी प्रकार का cancer हुआ है तो उस पर, पर, उस बंदे को cancer होने के बाद, पेशेंट को cancer होने के बाद जब डिटेक्शन हो गया, डायग्नोसिस हो गया, उसके बाद से लेकर पाँच साल तक जीने का क्या प्रोबेबिलिटी है, क्या परसेंटेज है, और दस साल तक बचने का क्या परसेंटेज है। और परसेंटेज का मतलब है अगर दो परसेंट सर्वाइवल रेट है, इसका मतलब है सौ में से दो लोग बचते हैं, नाइन्टी एट लोग मरते हैं, इस हिसाब से ये दिया जाएगा, ठीक है। तो ये जो डेटा मैंने लिया ये Indian Council of Medical Research ICMR की वेबसाइट से लिया गया डेटा है और यहाँ पे इंडिया की डेटा मैं आपको प्रोवाइड कर रहा हूँ, ग्लोबल डेटा नहीं है। भारत में अगर किसी को cancer होता है तो किस हिसाब से life expectancy रहेगा उसका डेटा मैं आपको टेबल फॉर्मेट पे बोल रहा हूँ। उसका जो टेबल है वो भी मैं यहाँ पे वीडियो में प्रोवाइड कर दूंगा, यहाँ पे आप देख सकेंगे इस साइड पे। तो चलिए बात करते हैं स्टार्टिंग से breast cancer. Breast cancer अगर किसी को है तो पाँच साल जीने का संभावना है 66.2%, मतलब 66%, और 10 साल बचने का चांस है 56%। तो 10 साल में 50-50 चांस बचता है। prostate cancer किसी को है तो पाँच साल बचने का चांसेस है 63% और 10 साल बचने का चांस है 51%। lung cancer में जीने का चांस बहुत कम होता है, तो lung cancer अगर किसी को होता है तो पहला पाँच साल बचने का चांस होगा 9% और फिर 10 साल बचने का चांस होगा 4%। 9% पाँच साल तक बचने का चांस, 4% दस साल तक बचने का चांस। फिर आते हैं colorectal cancer, जो आंत की cancer होता है इंटरनल। तब जाके जनरली colorectal cancer बहुत उम्र में होता है क्योंकि ये cancer होने में बहुत टाइम ले लेता है, पाँच साल, दस साल, पंद्रह साल ले लेता है। पर जब हो जाता है उसके बाद डिटेक्ट होने के बाद पाँच साल तक बचने का चांस होगा थर्टी सेवन परसेंट, सैंतीस, और दस साल तक बचने का चांस होगा पच्चीस परसेंट, ट्वेंटी फाइव परसेंट। अगर किसी को pancreatic cancer है तो बचने का चांस ना के बराबर होता है। pancreatic cancer जब डिटेक्ट होता है उसके बाद बहुत ही जल्दी से जल्दी हालत बदतर होते लगता है, तो वहाँ पे पाँच साल तक बचने का चांस होता है मात्र फाइव परसेंट और दस साल तक बचने का चांस होता है दो परसेंट, टू परसेंट। liver cancer की बात करें तो बचने का चांस होता है पाँच साल तक थ्री पॉइंट सिक्स परसेंट और दस साल तक वन पॉइंट फोर परसेंट, ठीक है। ओवरियन cancer की बात करें तो पहले पाँच साल तक बचने का चांस होता है थर्टी परसेंट और वो घट के दस साल तक हो जाता है ट्वेंटी वन परसेंट या ट्वेंटी टू परसेंट। किडनी में cancer होता है, हालांकि कम होता है मगर फिर भी किडनी cancer है तो पाँच साल तक बचने का चांस होगा फिफ्टी थ्री परसेंट, दस साल तक बचने का चांस होता है फोर्टी टू परसेंट। फिर बात करते हैं bladder cancer, urinary bladder, right, मूत्रथली, वहां पे अगर cancer होता है तो पाँच साल तक बचने का चांस होगा थर्टी सिक्स परसेंट, दस साल तक बचने का चांस होगा thirty one percent. Thyroid cancer, thyroid gland में अगर किसी को cancer होता है तो वहां पे बचने का चांस होता है एट्टी सेवन परसेंट पाँच साल तक, दस साल तक बचने का चांस होता है एट्टी वन परसेंट।
नॉन हॉजकिन लिम्फोमा एक प्रकार के cancer है, वहाँ पे अगर किसी को ये cancer होता है तो पाँच साल तक बचने का चांस होता है फिफ्टी नाइन परसेंट और दस साल तक चांस होता है फोर्टी फाइव परसेंट। ल्यूकेमिया जो कि ब्लड cancer कहा जाता है, किसी को अगर होता है तो पाँच साल तक बचने का चांस होता है थर्टी एट परसेंट, दस साल तक चांस होता है ट्वेंटी नाइन परसेंट। तो अगर इसके बात करें ना सारे के सारे प्रकार के cancer, इसमें अगर देखें तो तीन प्रकार के cancer सबसे डेंजरस है। एक तो है lung cancer, then pancreatic cancer, then liver cancer. Liver cancer में बचने का चांस सबसे कम है, उसके बाद pancreatic cancer जो लीवर पैनक्रियास के साथ सिमिलर रिलेटेड होता है, और फिर lung cancer. इसमें बचने का चांस दस परसेंट से नीचे होता है पहले पाँच साल में, और आखिर के दस, दस साल तक बचने का चांस पाँच, पाँच परसेंट के करीब हो जाता है। मतलब सौ में से तीन चार लोग बचते हैं, बाकी लोग नहीं बचते दस साल में, और सौ में से सात आठ लोग बचते हैं, बाकी लोग नहीं बच पाते इन फर्स्ट ईयर, फर्स्ट फाइव। तो ये आईसीएमआर के दिया हुआ डेटा जो इंडिया में है, अगर आप ग्लोबली बात करें, विश्व की बात करें तो डेटा थोड़ा अलग हो जाता है, मगर दुनिया में भर में भी यही बात है कि lung cancer, liver cancer and pancreatic cancer, ये तीन प्रकार की cancer में बचने का चांस सबसे कम होता है। मगर फिर से मैं बता रहा हूँ आपको, ये जो चांस है डिपेंड करता है कि आपके कौन से स्टेज में cancer है, किस हिसाब से ट्रीटमेंट चल रहा है, आपकी फिजिकल कंडीशन के ऊपर।
मगर ऐसा नहीं है कि।
हो सकता है कि आपको, आपको lung cancer है फिर भी आप दस साल क्या पंद्रह बीस साल भी जी लो, या फिर ये हो सकता है कि आपको एक ऐसा cancer है जैसे कि colorectal cancer है फिर भी आप एक साल भी ना जियो। तो डिपेंड करता है आपके शरीर की और, और पैरामीटर्स के ऊपर, कंडीशंस के ऊपर। इसीलिए इस लिस्ट को सर सराखों पे मत बिठाइए। ये एक लिस्ट जो कि मैंने with data set from different world, different health organisation site survey करके देखा गया, उस लिस्ट से मैंने ये गैदर करके आपको बताया। अब ये वर्ल्ड वाइड लिस्ट है, इंडिया की बात करें तो थोड़ा बहुत अलग हो जाएगा, बाकी जगह बात करें थोड़ा थोड़ा ही अलग होगा, मगर ओवरऑल ये लिस्ट है। तो life expectancy of cancer हालांकि ये है, आप तो आप ये चीज़ देखें, इस हिसाब से आप देख सकते हो। आपकी कंडीशन के ऊपर आपके डॉक्टर इवेल्युएट करके बता देंगे कि कितने साल आपके हाथ में है, उस हिसाब से आप ट्रीटमेंट कर रहे हैं, ठीक है। तो वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को शेयर ज़रूर करना, सब्सक्राइब करना इस चैनल को, और इस वीडियो कमेंट में बताइए कि और कौन से टॉपिक पे आपको वीडियो देखना है। Thank you, bye.